बिजली की समस्या नहीं मिटी तो बिजली विवाग के सर्विस वैन को अटका कर गिरामीनों ने विरोध परदरशन किया घटना उत्तर दिनाचपुर जिला के गौाल पोकर विदानसबा अंतरगत मजगाओं इलाके की है गिरामीनों की शिकायत है कि पिछले तीन महीने पहले से गाओं का ट्रांसफर्मर चेंज करके पुराना ट्रांसफर्मर लगा दिया गया जिससे गाओं में बिजली की समस्या हो रही है डेल महीने पहले पांजी पाड़ा बिजली विवाग के दफ्तर में लिखित शिकायत वो नय ट्रांसफर्मर के लिए आवेदन दिया गया है लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है शोमवार को जब बिजली विवाग की सर्विजवेन गाउं में बिजली ठीक करने आई तो गिरामीनों ने सर्विजवेन को ही अटका दिया और विरोत दिखाना शुरू किये लोगों की मांग है कि जल्दी गाउं में बिजली परिशेवा को ठीक किया जाए अन्य थक गिरामीन बिजली विवाग के दफ्तर का घहराओ करेंगे साथ ही आंदोलन भी करेंगे गाउं है हमारे गाउं में तीन मेहने से लाइट नहीं है इसकी कमी यह की है यहाँ पर पहले एक बड़ा ट्रांसफर्मर लगावा था जो के 63 का था अभी यहाँ पर वो ट्रांसफर्मर नहीं है उसको खोल के लेके चले गए हैं और यह पुराना वाला ट्रांसफर्मर यहाँ पर लगा दिया है एके दिन बाद लेकिन अभी भी तीन मेने के बाद कोई सुनवाई नहीं हुए है ना यहाँ पर पुरा ढारी लग जया है और विसलेग और लेकिन यहाँ पर हभी कोई lateable बंदो बस नहीं आप लोगों से फूच श़दे हैं यहाँ पर श् mouvementपटो साई लोग सब्सक्राइब करते हैं इसे लिए यहां पर नया से नया टांस्टमर जड़ी से जल्दी लगाया जाए और हम लोगों ने एलेक्ट्रिक भेंड जो होता है उसकी गारी को रोक के रखे हैं इसलिए कि जल से जल काम हो सके हैं लेकिन यहां पर हम लोग जुई एप्लिकेशन दे करने के बाद भी कोई सुन्वाई नहीं हुए अभी तक एप्लिकेशन देने का डिर मेंना हो गया चलिए मैं आपको तो हैं की गारी जिनको अप्लोगों ने अर्था गार्णाओं